व्हाट्सअप गाइस मानव है तो आज हम बात करने वाले हैं Doom Tower के बारे में। तो दोस्तों सबको पता ही है Doom Tower ये नया कंटेंट ऐड हुआ है, ऑलमोस्ट एक महीने से थोड़ा सा ऊपर हो चुका है इसको आए हुए, और ये आसान नहीं है। तो कई लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आई होगी, मेरे को भी काफ़ी प्रॉब्लम आई है, जबकि मैं एक अपने आप को एक मीडियम से ऊपर हाई से थोड़ा सा नीचे अपने आप को प्लेयर मानता हूँ। और फ्री टू प्ले मेरा आईडी है, तो उनके लिए तो भाई साहब और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। जो पेड होते हैं वो अपने चैम्पियंस को जल्दी जल्दी अपग्रेड कर सकते हैं या एनर्जी खरीद सकते हैं या उनको शार्ड बहुत सारे पुल करके मे बी कोई और बेटर चैम्पियन मिल जाए। हाँ, चैम्पियंस इसके अंदर मैटर करते हैं। अगर आपके पास कुछ स्पेसिफिक चैम्पियंस हो और आप फ्री टू प्ले भी होंगे तो भी आपका गेम काफ़ी ज़्यादा इजी हो जाएगा। वो चैम्पियंस की बात हम बाद में करेंगे। तो आइए पहले बात करते हैं Doom Tower, जैसे कि मैं खोलता हूँ और मैं ये नॉर्मल को कंप्लीट कर चुका हूँ, कई बार कंप्लीट कर चुका हूँ मैं। I think जब जितनी बार भी आया उतनी बार मैं कंप्लीट कर चुका हूँ इसको। तो मेरी यहाँ देखेंगे तो तीन कीज़ एक दिन मेरी मिस हो गई थी, क्योंकि मुझे एक जगह एक दिन एनर्जी चाहिए थी और उस चक्कर में मैं पूरा का पूरा जो भूल ही गया था, मैंने सेवन स्टेजेस कर ली थी। तो अभी हमारा टूर्नामेंट आने वाला है, तो जैसे ही वो टूर्नामेंट अभी ओपन होगा तो मैं इसको आज ही जल्दी से कंप्लीट कर दूंगा, ताकि मुझे I think सौ या डेढ़ सौ एनर्जी तो इसके अंदर मिलती ही है हमें। तो Doom Tower के रिवॉर्ड्स बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। आपको इसके अंदर शार्ड्स मिलते हैं, रैंक फाइव का चिकन मिलता है, रैंक फोर के चिकन मिलते हैं, रैंक थ्री के चिकन मिलते हैं, साथ साथ पोर्शंस, जेम्स, I think कम से कम दो तीन सौ जेम्स तो आपको मिल ही जाते हैं। और साथ में बुक्स मिलती हैं। अब आर्टिफैक्ट्स मिलते हैं जो इतने इंपॉर्टेंट होते नहीं हैं, पर वैसे तो मोस्टली आपको देखेंगे तो सबसे बढ़िया चीज़ के अंदर मिलता है आपको रैंक फाइव का चिकन। उसके अंदर वॉइड शार्ड भी अगर आपको मिलेगा, यहाँ देखेंगे जैसे ही मैं इसको कंप्लीट करूँगा तो वॉइड शार्ड मुझे मिलेगा। तो आइए जिस पहली बात करता हूँ, जिसने भी इसको कंप्लीट कर लिया है तो उसको मैं एक बहुत बढ़िया सजेशन देना चाहता हूँ। मैं हर जो भी मैंने अपने मेरे क्लैन के दो तीन लोग हैं, हमारा डिस्कॉर्ड भी पेज है, मैंने उनको भी बोल रखा है, अगर आप ये कंप्लीट करते हैं तो आप जो है जिस टीम से आप हराते हैं उसकी फ़ोटो खींच के रख लो। तो अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ देखेंगे Doom Tower में मैंने फ़ोटोज़ ले रखी हैं। तो यहाँ देखेंगे जब मैंने लास्ट टाइम कंप्लीट किया था, I think first time या सेकेंड टाइम मैंने कंप्लीट किया था, क्योंकि अगर आप एक महीना लगता है, चौबीस दिन बहुत लंबा टाइम होता है, आपको ध्यान नहीं रहता। अगर आपके पास बहुत सारे चैंपियंस हैं तो आपको ध्यान नहीं रहेगा आपने कौन से चैंपियंस किया, और कभी-कभी कुछ स्पेसिफिक चैंपियंस ही होते हैं उसी से आप कर पाते हैं, नो मैटर आपके पास कितने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चैंपियंस हो। तो जैसे कि मैंने टीम की फ़ोटो खींच रखी है, और इस बार भी अगर मैं दिखाऊँ तो ये मुझे फ़ोटो को हो गया, ये हम खोल के देखते हैं, शायद हमारी यही टीम होगी। तो let's see कि कौन सी हमारी टीम चल रही है। तो ये देखिए सेकंड लास्ट हमारा बॉस है, तो इसके अंदर भी मेरी सेम टू सेम टीम ही है। टाइम आपका मैटर नहीं करता आपने कितनी देर में किया है, क्योंकि फ्री टू प्ले प्लेयर वालों को एटलीस्ट पाँच से दस मिनट तो बॉस के अंदर लग ही जाते हैं।
और जैसे कि बात करते हैं नेदर स्पाइडर के अंदर तो वो तो और ज़्यादा मुश्किल है और स्क्रैप किंग भी काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है तो उसमें आपको ज़्यादा देर भी लग सकती है। तो आइए और बात करते हैं, जैसे कि मैं दूसरी फ़ोटो हमारी दिखाता हूँ तो ये मेरे चैंपियंस हैं हमारे स्क्रैप किंग, क्योंकि ये आपकी शील्ड प्रोवाइड करता है। अगर आप शील्ड पे होंगे तो आपको जो है ये काउंटर अटैक नहीं करेगा। अगर आपके कोई भी चैंपियन शील्ड के अंदर नहीं होंगे तो आप कोई सा भी प्लेयर ले आइए, आप जो हैं मर जाएंगे। आपके प्लेयर जो है काफ़ी जल्दी मर जाएंगे और आपकी बारी मेरे ख्याल से आएगी नहीं, क्योंकि ये आपका टर्न मीटर भी करता है, डिक्रीज स्पीड भी करता है और साथ साथ बहुत सारे डिबफ आप पे चढ़ा देता है। तो आपकी बारी जो है भैया नहीं आने वाली। तो आपके पास शील्ड चैंपियंस होंगे तो वो आपको बहुत ज़्यादा काम आएंगे। तो सबसे पहले ये हमारा चैंपियन है, इसका नाम मैं भूल गया हूँ, हमारा क्या नाम था, एक सेकेंड होल्ड कीजिए। तो ये हमारा लेजेंडरी चैंपियन है, ये I think कई लोगों के पास होगा, ड्रोकोगुल। तो ये फ्रेगमेंट पे आपको मिला था और ये काफ़ी बढ़िया चैंपियन है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने इसको काफ़ी अच्छा बिल्ड कर रखा है और स्पीड भी इसकी सबसे अच्छी बात है और एक्यूरेसी भी ठीक है, पर एक्यूरेसी इसके अंदर काम नहीं आएगी Doom Tower में, क्योंकि स्टन वन देता है। और जो हमारे बॉस के जो छोटे चैंपियंस होते हैं, स्टेज बॉस आने से पहले जो हमारी दो दो स्टेजेस होते हैं, वो आपको भाई साहब किसी भी चैंपियन से आप उसको मार सकते हो, तो इतनी कोई टेंशन की बात है नहीं। तो इसकी मैंने मास्टरीज भी नहीं करी है क्योंकि मैं इतना ज़्यादा यूज़ नहीं करता इसे। साथ साथ देखेंगे तो ये एच पी बेस्ड चैम्पियन है और इसकी जो है यहाँ पे प्ले शील्ड और तीन टर्न्स के लिए आपके शील्ड कर देता है, जो कि बहुत ज़्यादा होती है। साथ साथ मैं एक और चैम्पियन यूज़ करता हूँ शील्ड के लिए, हमारी है सबसे नंबर वन चैम्पियन। अगर आप one of the best champion कहेंगे तो वैलकरी। और वैलकरी अगर हम मेरी बिल्ड देखेंगे तो यहाँ देखेंगे तो मैं तो सात हज़ार डिफेंस है, इससे ज़्यादा डिफेंस भी कर सकता हूँ, पर मैंने यहाँ पे जो है क्रिटिकल डैमेज का जो है एमुलेट चूज़ किया है, क्योंकि मुझे एरिना में इसको यूज़ करता हूँ तो थोड़ा मुझे ज़्यादा डैमेज चाहिए होता है। और भी बहुत सारे शील्ड के चैम्पियन हैं मेरे पास। अब अब तो मैं गेम के अंदर काफ़ी आगे चला गया, तो मैं शील्ड के काफ़ी चैम्पियन है, पर फिर भी आपको बताया था अगर आपको कौन से चैम्पियन की ज़रूरत पड़ेगी तो एक हमारा शील्ड का चैम्पियन कहाँ गया भाई, तो ये देखिए जेलोथार बहुत बढ़िया शील्ड का चैंपियन है। I think ये ट्वेंटी परसेंट शील्ड आपको प्रोवाइड करता है। एक नया चैंपियन गेम के अंदर ऐड हुआ है, उसको भी मैं बिल्ड कर रहा हूँ। अभी मेरी लेवल फोर्टी पे है, पर मैंने आर्टिफैक्ट्स इसके अंदर दबा के भर दिए हैं, तो मुझे बस इसको खाली बिल्ड करना है और अपने आर्टिफैक्ट को मैक्स आउट करूँगा। तो आप देखेंगे लेवल फोर्टी पे ही इसकी थर्टी वन थाउजेंड इसकी एचपी हो रखी है। तो ये भी हमारी शील्ड प्रोवाइड करती है, देखेंगे ट्वेंटी परसेंट ऑफ, साथ साथ कंटिन्यू सेल, तो बहुत बढ़िया चैंपियन है ये। और साथ साथ चैंपियंस को रिवाइव भी करती है। और भी बहुत चैंपियन है, एक हमारा जो है काफ़ी फेमस चैंपियन है, आ, साथ साथ हमारा रेयर भी है, तो ये हमारा सीक्रेट ऑर्डर का चैंपियन है। तो अगर आपके पास ये होगा तो I think last time जो हमारा फ्रेगमेंट हुआ था या फ्यूजन हुआ था उसके अंदर ये चैंपियन नया ऐड हुआ था, और ये आपको शायद फ्यूजन के अंदर यूज़ करना था। तो अगर आप पुल भी करते हैं वॉइड तो आपको ये चैंपियन मिल जाता है। तो इसको सेव करके रखिए क्योंकि ये भी आपको 50 परसेंट ऑफ़ एच शील्ड आपको प्रोवाइड करता है। तो साथ साथ देखेंगे यहाँ रिमूव डिबफ भी करता है जो आप थोड़ा सा आपको काम आ सकता है। तो मेन जो इसकी यही शील्ड है, आपको बस ये चैंपियन के अंदर दबा के एचपी भरनी है और अच्छी खासी स्पीड भरनी है। I think एक सौ अस्सी नब्बे के आसपास आपकी स्पीड होगी तो आपको काफ़ी ज़्यादा काम आएगी। और भी बहुत सारे चैंपियन शील्ड वाले अब तो ऐड हो गए हैं। तो बात करते हैं, मैं अपनी टीम दिखा रहा था आपको। तो ये देखिए, ये मेरी टीम है। अब थोड़ी सी चेंज हो गई होगी क्योंकि इन्होंने टर्न मीटर का इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा दिक्कत कर दी है, क्योंकि अब आप 50 परसेंट टर्न मीटर से ज़्यादा एक टर्न में नहीं करते। तो जैसे मेरी लिसेंड्रा थी, लिसेंडर जो है फुल्ली टर्न मीटर आपकी ख़त्म कर देती है। I think cold heart भी करती है और भी दो चार चैंपियंस हैं मेरे पास। लुआ है, लुआ का भी एक अटैक है, वो भी फुल्ली टर्न मीटर डाउन कर देती है। तो वो अब आप इसके अंदर नहीं कर सकते हैं। तो देखिए, मैं दिखा रहा था मेरी स्क्रैप किंग की टीम, तो लेसेंडा टर्न मीटर के लिए और ये दोनों मेरी शील्ड के लिए हैं और मेरे पास ऑलमोस्ट हर टर्न पे शील्ड रहती है। आर्मीगर भी हमारा टर्न मीटर के लिए है। आप दो आर्मीगर भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने अपनी एक स्टेज के अंदर डबल आर्मीगर यूज़ किया था, अभी मैं हार्ड पे पहुंचा नहीं हूँ। और ये हमारी है रिवाइव के लिए और हील के लिए। तो आइए मैं दिखाता हूँ आपको हमने कैसे किया है। और मेरा दूसरा देखेंगे तो आप ये स्पाइडर के लिए, स्पाइडर के अंदर भी आपको टर्न मीटर की जरूरत पड़ सकती है, पर अगर आप टर्न मीटर लेंगे तो आपको फिर वो आपको अटैक करेगी, तो वो भी है। तो उसके लिए मैंने सबसे ज़्यादा हील भर रखी है। तो यहाँ देखेंगे अपोथेकेरी काफ़ी अच्छी हील प्रोवाइड करती है और सिल तो आपको पता ही है। तो Seal of Drakes one of the best champion, इसके ऊपर मैं अलग से गाइड बनाऊंगा, पर सिल सबसे बेस्ट चैंपियन है। I think mostly सारी डंजन स्टेजेस के अंदर कहीं भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो एक और देखिए हमारा जो है फ्रॉस्ट किंग बॉस, इसके अंदर सबसे ज़्यादा दिक्कत है कि अगर ये एच पी वन पे नहीं होगा या आपके पास ब्लॉक रिवाइव ना हो तो आप जो है उसको मार नहीं सकते, वो वापस से ज़िंदा हो जाएगा। तो उसके लिए अभी आपको दिक्कत होगी। तो इसलिए आपको चाहिए सबसे पहले तो H P burn champion. H P burn champion आपके पास नहीं होगा तो आप इसको मार नहीं पाएंगे, या फिर आपको ब्लॉक रिवाइव चैंपियन चाहिए। और अगर आपके पास ब्लॉक रिवाइव चैंपियन भी नहीं है तो नंबर वन चैंपियन जो हमारी गेम का है I think, तो मैं आपको दिखाता हूँ हमारा जो है, लेट्स सी कहाँ गया आर्मीगर जो हमारा चैंपियन है। आपको थोड़ा I think manually खेलना पड़ेगा इसके अंदर। तो आर्मीगर की हमारी जो स्किल देखेंगे, enemy skill can not be revived. तो जैसे ही बॉस की एचपी, आपको थोड़ी मैथ्स करनी पड़ेगी, जैसे ही बॉस की एचपी एकदम मिनिमम पे होती है तब आपको एकदम से ये वाली स्किल यूज़ करनी है, तो वो ब्लॉक रिवाइव हो जाएगा। तो हमारा जो है फ्रॉस्ट स्पाइडर जो है वो ज़िंदा नहीं होगा। तो आइए दिखाता हूँ, मेरी I think नीचे की टीम्स कुछ और हैं और ऊपर की देखिए मेरी इसकी टीम ये है। तो यहाँ मैंने बुलवार्क का यूज़ किया है ये, और ये आप ये भी बहुत बढ़िया चैंपियन है। तो इसके अंदर आप यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास एच पी बर्न चैंपियन नहीं है तो। इसकी स्किल अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ देखेंगे, इसको आपको बुक करना पड़ेगा, हंड्रेड परसेंट आपको यहाँ पे एच पी बर्न मिल जाएगा। साथ ही साथ ये आपको डिबफ्स को भी आपको इंक्रीज़ करता है।
तो बड़ा अच्छा चैंपियन है। तो आपको वैरायटी आपके पास काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी। तो जैसे मेरे पास टायरेंट है तो टायरेंट के अगर आपके पास नहीं है तो आप रेयर चैंपियंस भी यूज़ कर सकते हैं। आप अल्टीमेट गैलेट है, वो भी काफ़ी अच्छा चैंपियन है। एच पी वन के लिए आई थिंक बहुत सारे चैंपियंस हैं, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास वो भी ना हो तो एक I think rage monger champion है, आई थिंक बारबेरियंस का है, लेट्स सी किसका चैंपियन है ये। हाँ, तो ये भी हमारा वॉइड चैंपियन है और ये भी काफ़ी ज़्यादा शुरू शुरू में फेमस हुआ था, अब तो ज़्यादा नहीं चलता क्योंकि देखिए कंटिन्यूस हील भी आपको प्रोवाइड करता है, पॉइजन भी प्रोवाइड करता है। तो ये क्लैन बॉस के अंदर थोड़ा काफ़ी ज़्यादा चला था शुरू शुरू में। साथ साथ इसका है forty fifty five percent chance H B पन, पर फिर भी ये ज़्यादा काम नहीं आएगा आपको। आई थिंक शुरू शुरू की फिफ्टी सिक्सटी स्टेजेस तक ही काम आएगा, उसके बाद आपको नहीं आएगा। और फिर अगर आप नहीं है तो आपको ये चैंपियन भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो अब आइए आपको एक रन में करके दिखाता हूँ। आई थिंक अभी मैं ये नहीं करना चाहता क्योंकि हमारा जो है इवेंट चल रहा है। तो थोड़ा सा अगर मैं नीचे वाली से दिखाऊं तो यहाँ देखेंगे मेरा टाइम जो है काफ़ी ज़्यादा होगा इसके अंदर, नेदर स्पाइडर के अंदर देखेंगे 10 मिनट का टाइम है, पर टाइम आपको कोई मैटर नहीं करता। बड़े बड़े प्लेयर्स होते हैं वो भी हार्ड के अंदर उनको काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है कि आपको आ, कोई बात नहीं, ऑटोमेटिकली आपको करना पड़ेगा। मैनुअल में आपको काफ़ी दिक्कत हो सकती है। तो यहाँ देखेंगे इसके अंदर मैंने यूज़ किया है, ये भी हमारा टर्न मीटर के लिए है, ये हमारी जो हमारा सब पॉइजन्स को रिमूव करने के लिए रेलिकुली टिंडर है, ये बहुत बढ़िया चैंपियन है, आपको पता ही है। साथ साथ सिल हीलर है, सिल तो मेरी मोस्टली हर जगह ही काम आती है। और व्रास्क है क्योंकि ये मुझे टेन परसेंट इसकी एच पी के हिसाब से अगर देखेंगे तो सेवेंटी थ्री थाउजेंड एच पी है, काफ़ी ज़्यादा एच पी है, तो ये भी मुझे काफ़ी ज़्यादा। तो कई चैम्पियन जो मैं गेम के अंदर यूज़ नहीं कर रहा था, अब मैं डूम टावर के अंदर यूज़ कर रहा हूँ। तो यही डूम टावर का फ़ायदा है, काफ़ी वैरायटी आपको मिल जाती है। एक बार के अंदर अगर आपका डूम टावर नहीं होता तो कई बार मेरे से ऐसा हुआ है कि मैं कितनी स्टेज को दस बार मैंने ट्राई किया होगा। स्पेशली बता रहा हूँ मैं हार्ड के अंदर, हार्ड इतना मुश्किल है आप नहीं कर पाएंगे। आई थिंक मैं हार्ड के अंदर मैक्सिमम पहुंचा हूं, लेट्स सी. तो पहली स्टेज मैंने कर ली है, सेकंड भी कर ली है, थर्ड भी कर ली है। आई थिंक मैं 44 या 43 के आसपास पहुंच गया था। तो एक स्टेज थी उसके अंदर बहुत सारे आई थिंक तीन एंगर थे, तो बार बार मुझे काउंटर अटैक कर जा रहे थे। मेरी स्पीड भी काफ़ी ज़्यादा थी, पर वही है कि आपके पास दबा के बढ़िया चैम्पियंस होनी चाहिए। बॉस तो आप भूल ही जाओ, बॉस तक तो पहुंचना ही बहुत मुश्किल काम हो जाता है। आप नॉर्मल स्टेजेस के जो चैम्पियंस हैं उनको भी आप नहीं कर पाएंगे। आप समझ रहे हैं कि अफेक्शन वॉर से भी हार्ड है, तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो मैं इससे आगे अभी तक फोर्टी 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 फोर पे आई थिंक मेरा ध्यान है कि मैं लास्ट टाइम पहुंचा था। और लेट्स सी कि अब हमारा क्या होता है, इससे आगे मैं पहुंच पाता हूँ नहीं पहुंच पाता, तो उसके लिए मुझे तो अभी काफ़ी सारे दिन इंतज़ार करना पड़ेगा। तो आई थिंक चार पाँच दिन और इंतज़ार करना पड़ेगा। तो आज मेरा ये हो जाएगा। तो आइए फिर भी मैं आपका छोटा एग्जांपल दिखाता हूँ जो मैंने जल्दी से राउंड कर लेता हूँ। तो ये ड्रैगन है, मैग्मा ड्रैगन पे मैं फ्रोजन बेंची का यूज़ करता हूँ। आप चाहें तो कोई और भी यूज़ कर सकते हैं, पर ये थोड़ा पॉइजन देती है। तो यहाँ देखेंगे अगर मैं टाइमिंग आपको दिखाऊँ तो चौवन सेकेंड में मैंने कर लिया है। अच्छा जी, तो लेट्स सी क्या होता है, मेरे को ध्यान नहीं है इतनी जल्दी मैंने करा है इसको, क्योंकि इसमें टाइम ज़्यादा कम से कम लगेगा तो वही मैं बाद में और मैं वीडियोस बनाऊंगा इसके लिए, स्पेसिफिकली हर स्टेज का मैं बनाऊंगा। आपको पेशेंस रखनी होगी, आपको इंतज़ार रखना होगा कि कैसे आप चैम्पियन को मारें, आपको पूरा का पूरा वेट करना होगा, पूरा स्ट्रेटेजिक का आपको बनाना होगा कि आपको कौन सा चैम्पियन, जैसे बताया था स्क्रीनशॉट्स ले लीजिए अगर आपकी किसी बॉस से हो जाती है ऑटोमेटिकली बिना किसी को मैनुअल छेड़े अगर आप किसी स्टेज को कर लेते हैं, और मे बी नॉर्मल स्टेजेस को भी आप ऐड कर सकते हैं, बॉस स्टेजेस को नहीं, तो आप इजीली आप कर पाएंगे। तो पहुंच गए हमारे बॉस की तरफ। तो पॉइजन डालने से क्या होगा कि जैसे कि अगर आपको पता ही है ड्रैगन जो है आपका पॉइजन से काफ़ी ज़्यादा आपकी एनर्जी देखेंगे इसकी हेल्थ बढ़ती रहेगी, क्योंकि इसका कंटिन्यूस हील पे ले लिया था उसने हमारा। और अगर देखेंगे अब जो अगर टर्न चलेगा तो उसके बाद बहुत सारा पॉइजन स्टैक हो गया, तो देखेंगे कितनी सारी ऑलमोस्ट 20-30% हेल्थ जो है इसकी चली गई है। तो यही है फ्रोजन बेंची आप यूज़ कर सकते हैं। मेरे लाइफ सील पे अगर आपके पास बहुत ज़्यादा सपोर्ट चैम्पियंस हों तो आप लाइफ सील को हटा भी सकते हैं, आपको कोई और ऑप्शन है तो। तो बाकी एक और स्टेजेस के बारे में बताता हूँ मैं आपको। तो आप डिस्ट्रॉय सेट भी यूज़ कर सकते हैं, पर वो आई थिंक हमारा स्क्रैप किन के ऊपर काम आएगा, क्योंकि उसके वो एच पी बेस्ड आप उसको अटैक करेंगे। तो यहाँ देखेंगे ये इस पर टाइम थोड़ा ज़्यादा लगा है, लास्ट टाइम जो मैंने किया था आई थिंक 54 सेकंड से मैंने किया था, तो टाइम इतना मैटर करता नहीं है। दोस्तों अभी के लिए इतना ही। आ, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, और मैं वीडियोस बनाऊंगा इसके ऊपर आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। Thank you.